हेलो फ्रेंड्स, मैं आर डी यादव आप सभी लोगों का नॉलेज यूट्यूब में एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज हम one word substitution के सीरीज़ के एक नए पार्ट का डिस्कशन करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला one word substitution है आपके सामने, a pile of object typically one that is neatly arranged, यानी चीज़ों का ढेर, चीज़ों का ढेर लगा होना, दैट इज कॉल्ड स्टैक, उसको बोलते हैं स्टैक। स्टैक ये जो है वर्ड, ये वर्ड आपका स्टैकर से आया है, इसका रूट वर्ड स्टैकर है। इसका मतलब होता है हे स्टिक, इसका मतलब होता है हे स्टिक यानी सूखी घास का ढेर। इसका मतलब होता है आपका सूखी घासों का ढेर, हे स्टिक। तो स्टैकर से मिलकर बना है आपका स्टैक। नेक्स्ट है आपका टू स्टॉप फ्रॉम प्रोग्रेस, यानी रुक जाना, दैट इज स्टॉल। स्टॉल का मतलब होता है रुक जाना। तो स्टॉल जो है ये आपका मिडिल इंग्लिश टर्म है, स्टेलर से आया, जिसका मतलब होता है स्टैंडिंग प्लेस, जिसका मतलब होता है स्टैंडिंग प्लेस। ये स्टेल्स, स्टॉल जो है स्टैल से मिलकर बना है, जिसका मतलब होता है स्टैंडिंग प्लेस, यानी रुकने की जगह, दैट इज स्टॉल। स्टॉल को आप ऐसे लर्न कर सकते हैं स्टॉल से, जैसे कि मान लीजिए कि स्टॉल लगा होता है, हम जैसे सड़क के किनारे आप देखते हैं स्टॉल लगा होता है, है ना। मान लीजिए आप जा रहे हैं और सड़क के किनारे आपको स्टॉल दिखा और उस स्टॉल में बहुत अच्छा मान लीजिए चाट, चाट का स्टॉल लगा हुआ है, तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही है आपको, तो उसकी खुशबू सुनकर, सूंघ कर आप रुक गए। तो चाट के स्टॉल में जो खुशबू आ रही थी तो उस खुशबू को सूंघ कर आप रुक गए। तो स्टॉल को आप चाय के स्टॉल से या किसी भी चीज़ के खाने पीने के स्टॉल से रिलेट करके लर्न कर सकते हैं। तो स्टॉल को देखकर आप स्टॉल हो गए यानी रुक गए। तो इस तरह से रिलेट करके लर्न कर सकते हैं। अगला है a sudden rush of frightened people और एनिमल, यानी भगदड़ मच जाना, अचानक जो है रश क्रिएट हो जाना, भगदड़ मच जाना, that is stampede. Stampede, stampede को आप निमोनिक से भी लर्न कर सकते हो और ट्रिक से भी। स्टैम्प tricks कैसे लर्न करेंगे, इसको रिलेट करिए स्टम्प से, Stump plus pad, stump जो क्रिकेट का स्टंप है उसके बारे में बात हो रही है। तो क्रिकेट का स्टंप और बैट्समैन का पैड, तो अगर किसी बैट्समैन के पैड पर स्टंप से अगर कोई मार देगा, मान लीजिए उसका कोई अप, अपोजिट टीम का जो कोई प्लेयर है तो बैट्समैन के पैड पर स्टंप से मार दिया गुस्से में आकर, तो जब स्टंप से मार देंगे तो क्या होगा, दोनों टीमों में झगड़ा हो जाएगा और भगदड़ मच जाएगी। तो स्टंप पैड पर स्टंप से मार दिया गया जिसके वजह से भगदड़ मच गई। इस तरह से रिलेट करके आप लर्न कर सकते हैं स्टम्पेड को। और इसका एक रूट वर्ड भी है, इसका root word Spanish root word stampia, stampida, stampida से आया है। स्टैम्पिडा, स्टैम्पिडा, स्टैम्पिडा का मतलब होता है क्रैश। इसका मतलब होता है कि क्रैश, क्रैश यानी भगदड़ मच जाना, क्रैश या अपरूढ़। क्रैश का मतलब होता है टकरा जाना एक दूसरे से, अब या अपरोर हो जाना, भगदड़ मच जाना, कोलाहल। अपरोर मतलब होता है कोलाहल और क्रैश मतलब होता है लड़ भिड़ जाना। तो स्टैम्पिडा से मिलकर बना है आपका स्टैम्पेड। नेक्स्ट देखते हैं, to cook food by heating it in steam from boiling water, यानी यानी कि बाष्प से कोई चीज़ पकाना, भाप से स्टीम करना, पानी के स्टीम, वाटर की स्टीम से किसी चीज़ को पकाना, that is steam, यानी भाप से पकाना, स्टीम करना। जैसे कि मोमोज़ खाते हैं तो ये मोमोज़ को स्टीम किया जाता है। नेक्स्ट है एन ऑर्गेनिक कंपाउंड, एक जैविक तत्व, that is steroid. तो स्टेरॉयड जो है एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो कि मसल्स को की ग्रोथ में यूज़ किया जाता है। जैसे कि जो बॉडी बिल्डर होते हैं तो अपने मसल्स को बनाने के लिए या या वेट गेन, वेट गेन करने के लिए वो स्टेरॉयड का इंजेक्शन लेते हैं। तो स्टेरॉयड जो है एक मसल की ग्रोथ करने वाला एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है। नेक्स्ट है one who loads and upload ships, यानी जो जहाज में सामान चढ़ाता और जहाज से सामान उतारता हो, यानी ऐसा पर्सन जो जहाज से सामान चढ़ाता है और जहाज से सामान उतारता भी है, दोनों काम वो करता है।
That is stevedore. तो इसको कैसे करेंगे, इसको ऐसे लेट करिए, स्टेप प्लस डोर। स्टेप मतलब होता है सीढ़ी, डोर मतलब दरवाजा। स्टेप और डोर, स्टेप और डोर यानी जो लेबर है वो स्टेप और डोर के सहारे शिप पे चढ़ता है और सामान को चढ़ाता है या सामान से उतारता है। पहले वो स्टेप से चढ़ेगा, सीढ़ी लगी होती है क्योंकि जहाज़ ऊँचा होता है, तो सीढ़ी के सहारे जहाज़ पर चढ़ेगा और डोर उसने खोला और डोर खोलकर शिप के अंदर सामान रख दिया और फिर वापस उसी डोर से सीढ़ी से होते हुए नीचे आ गया। तो स्टेप और डोर के सहारे वो सामान को सीढ़ी से ऊपर चढ़ाता है और नीचे भी उतारता है। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, मैं इसका रूट वर्ड बताना भूल गया, इसका रूट वर्ड देख लेते हैं स्टेप डोर का। ये लैटिन वर्ड स्टीपर से आया है, जिसका मतलब होता है टू क्रैम्प या टू पैक। स्टीपर, स्टीपर इसका मतलब होता है टू क्रैम्प। टू क्रैम्प मतलब होता है दबाना, या एक मीनिंग और भी है इसका, टू क्रैम्प। तो नेक्स्ट है आपका, हाँ तो ये हो गया आपका स्टेबल, कहाँ तो हुआ था स्टैम्पेड।
इमरजेंसी रखो।
इसका दो मीनिंग है स्टेम्पर का, एक बताया टू क्रैम्प और दूसरा है टू पैक। नेक्स्ट है आपका a substance that raises levels of psychological और nervous activity in the body.
ठीक है, यानी ऐसा सब्सटेंस जो, जो कि साइकोलॉजिकल और नर्वस, नर्व्स रिलेटेड एक्टिविटी को बढ़ा देता है, प्रेरक पदार्थ, यानी कि जो हमारी बॉडी को स्टिमुलेट कर दे, उत्तेजना ला दे, तो ऐसे पदार्थ को या ऐसे सब्सटेंस को बोलते हैं स्टिमुलेंट। स्टिमुलेंट माने यानी कि जो स्टिमुलेट कर दे, स्टिमुलेट मतलब होता है उत्तेजना ला देना, एक्साइट, एक्साइट कर देना, एक्साइटमेंट ला देना। तो ये स्टिमुलर, ये लैटिन वर्ड स्टिमुलर से आया है, इसका मतलब होता है अर्ज। ये लैटिन वर्ड स्टिमुलर, स्टिमुलर, इसका मतलब होता है अर्ज, यानी कि स्ट्रॉन्ग डिजायर। नेक्स्ट है आपका to move a spoon और other implement round and round in a liquid और other substance in order to, in order to mix it thoroughly, यानी कि किसी लिक्विड में या किसी भी सब्सटेंस में या वाटर में किसी चीज़ को घोलने के लिए चम्मच से हिलाना, चम्मच आदि से मिलाना, यानी कि कुल मिला के बोले तो हिलाना, ये घोलना, चम्मच से हिलाकर किसी चीज़ को घोलना। स्टेयर, जैसे वा-, मान लीजिए कि आपने वाटर में, एक गिलास वाटर में आपने शुगर या चीनी घोल लिया है, डाला है और उसको मिलाने के लिए चम्मच से आप हिला रहे हैं, तो चम्मच से हिलाकर किसी चीज़ को मिक्स कर देना अच्छे से, उसको बोलते हैं स्टायर। स्टायर का मतलब होता है घोलना। स्टायर को आप इस-, स्थिर से रिलेट कर सकते हैं, स्टायर, इसको स्थिर, स्टायर को स्थिर, अगर इसको पढ़ेंगे स्थिर पढ़ सकते हैं, स्थिर यानी स्थिर चीज़ों को अस्थिर कर देना। जब हम घोलेंगे तो च-, जो सु-, जो चीनी नीचे बैठी हुई है वो स्थिर है, जब घोलेंगे तो अस्थिर हो जाएगा, घुलने लगेगा, मूव करने लगेगा और वो घुल जाएगा। यानी स्टिर करने से, स्टायर करने से स्थिर चीज़ भी अस्थिर हो जाता है। नेक्स्ट है a person who is indifferent to pleasure और पेन, या a person who is in uninfected, sorry unaffected by emotion, a person who is indifferent to pleasure और पेन, यानी ऐसा पर्सन जिसे चाहे, अ, खुशी मिले या जिसको ग-, दुख मिले, पेन मिले, दोनों में वो एक जैसा रहता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। या a person who is unaffected by emotion, ऐसा पर्सन जिसे इमोशन इफेक्ट नहीं करती है।
यानी कि सुख या दुख से अप्रभावित रहना। सुख हो चाहे दुख हो, दोनों ही उसे कोई प्रभाव नहीं डालती है, यानी दोनों में वो एक समान रहता है। That is stoic. ये ओल्ड वर्ड स्टोइसर से आया है, स्टोइसर, जिसका मतलब होता है person not easily excited. Stoicis, stoicis इसका मतलब होता है ऐसा पर्सन जो आसानी से जो है एक्साइटेड नहीं होता है। नेक्स्ट है आपका one who hides away on a ship to obtain a free passage, यानी कि मुफ्त में यात्रा करने वाला पर्सन, मुफ्त में यात्रा करने के लिए जहाज में छुप जाने वाला व्यक्ति, यानी ऐसा पर्सन जो जहाज में छिप कर यात्रा करता हो। ऐसा वो इसलिए करता है कि जिससे कि उसे किराया न देना पड़े, यानी पैसे बचाने के लिए वो छिप कर यात्रा करता है। That is stow away. Stow away दो वर्ड से मिलकर बना है, स्टो और प्लस अवे, एक है स्टो, स्टो, स्टो का मतलब होता है कंसील, इसका मतलब होता है कंसील यानी छिपाना, और दूसरा वर्ड है अवे, अवे मतलब बचे रहना या दूर रहना, किसी चीज़ से दूर रहना, यानी किराया देने से दूर रहना, बचे रहना, जिसके वजह से वो छिप के जाता है शिप में। कंसील मतलब होता है छिपाना, यानी अपने आप को छिपा कर शिप में यात्रा करता है जिससे कि वो दूर रहे किराए देने से। नेक्स्ट देखते हैं, a narrow passage of water combining two large water bodies, यानी जल डमरू मध्य। ये जल डमरू मध्य क्या होता है, जिसे बोलते हैं स्ट्रेट। तो इसको ऐसे समझिए, मान लीजिए दो वाटर बॉडी है, ये दो ओशियन है, कोई वाटर बॉडीज हो, तो इन दोनों वाटर बॉडीज़ को जोड़ने के लिए एक चैनल होता है, वाटर का चैनल या पैसेज या पानी का रा, या पानी एक छोटी सी नहर हो, मान लीजिए कोई भी झरना या कोई वो वाटर स्ट्रीम हो, तो इन दोनों वाटर बॉडीज़ को जोड़ने के लिए जो बीच का रास्ता होता है वो पानी का रास्ता, ये भी, ये रास्ता ये भी वाटर का ही होता है, तो इसको बोलते हैं स्ट्रेट। जैसे कि पाक स्ट्रेट है जो कि इंडिया और श्रीलंका को जोड़ती है, पाक स्ट्रेट, तो ये इस रास्ते को बोलते हैं स्ट्रेट। तो ये कैसा रास्ता है, ये है स्ट्रेट, तो स्ट्रेट को स्ट्रेट सेलेक्ट कर लीजिए स्ट्रेट से।
यानी सीधा सीधा रास्ता। तो इन दोनों वाटर बॉडीज़ को जोड़ने वाला सीधा रास्ता है। ये रास्ता कैसा है? एकदम सीधा स्ट्रेट है। तो स्ट्रेट को स्ट्रेट से रिलेट करके लर्न कर सकते हैं। अगला देखते हैं, a dishonest plan to get things done, यानी धोखेबाजी भरी योजना, that is stratagem. Stratagem ये आपका फ्रेंच वर्ड स्ट्रेटो स्ट्रेटोस से आया है, स्ट्रेटोस, स्ट्रेटोस। और दूसरा वर्ड है आपका एजीन, दो वर्ड से मिलकर बना है, स्ट्रेटोस एजीन। स्ट्रेटोस का मतलब होता है आर्मी, इसका मतलब होता है कैंप या आर्मी, और एजीन का मतलब होता है टू लीड यानी नेतृत्व करना। तो स्ट्रेटोस मतलब आर्मी और एजीन मतलब नेतृत्व करने वाला, यानी आर्मी की नेतृत्व करने वाली योजना, ऐसी योजना, ऐसी योजना सॉरी ऐसी योजना जो आर्मी का नेतृत्व करे। तो जो आर्मी, जैसे कि मान लीजिए कि जो आर्मी होती है तो उसका आ, उसको लीड करने के लिए, ठीक है, जो भी सेनापति होता है क्या करता है, वो ऐसी योजना बनाता है कि वो धोखे से अपने सामने वाले दुश्मनों दुश्मन को हरा दे, दुस, अपने दुश्मन के दांत खट्टे कर दे। तो ऐसी योजना जो आर्मी बनाती है अपने दुश्मन को धोखे से, धोखे भर, धोखेबाजी से हरा देना, that is stratagem. Next है ऑफ लोअर स्टेटस यानी नीचे का पद, that is subaltern. Subaltern, subaltern means होता है नीचे का पद। सब मतलब होता है बिलो, ये लैटिन वर्ड, ये दो वर्ड से मिलकर बना है। सब, सब का मतलब होता है बिलो यानी नीचे का, और एंड अल्टरनस, दूसरा वर्ड है अल्टरनस, जिसका मतलब होता है ऑल अदर्स, ऑल अदर्स यानी बाकी लोगों को छोड़ छोड़कर उससे नीचे का, बिलो ऑल अदर्स, बाकी लोगों से नीचे का रैंक, ऑल अदर्स यानी आम लोगों से नीचे का रैंक। तो अल्टरनेस मतलब ऑल अदर, बिलो मतलब नीचे।
सब अल्टर, सब अल्टर्न। तो इसको आप ट्रिक से भी लर्न कर सकते हैं, ट्रिक से ऐसे लर्न करेंगे, sub plus alter, sub plus alter. Alter मतलब क्या होता है? सन की टाइप का। तो सब लोग अल्टर, तो जो भी सब अल्टर, जो भी सब लोग अल्टर होते हैं, जितने भी लोग अल्टर होते हैं वो क्या करते हैं, किसी ना किसी के नीचे काम करते हैं, नीचे का पद, उसे उन्हें नीचे का पद मिलता है, क्योंकि वो नॉर्मल इंसान तो है नहीं, वो अल्टर है, थोड़ा सा सनकी टाइप का है, तो सनकी टाइप के हैं, जिसके वजह से उन्हें नीचे का पद मिला है। अगर अच्छे होते तो अच्छी रैंक मिलती है, अच्छी पोस्ट की नौकरी मिलती है। Next, to bring under dominion dom और control, to bring under dominion और कंट्रोल, यानी अपने शासन के अधीन करना, that is subjugate. Subjugate मतलब होता है किसी के, किसी को अपने शासन के अधीन करना, यानी अपने शासन या अपने सत्ता के नीचे लाना, that is subjugate. तो ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एक है सब, सब मतलब अंडर, और जुगुम का मतलब होता है योग। ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एक है सब, सब, सब का मतलब होता है अंडर, मैंने पहले ही बता दिया था आपको। दूसरा है योग, तो सब का मतलब होगा अंडर और योग का मतलब होता है दास्ता का चिन्ह, दास्ता, दास्ता का चिन्ह, यानी slave, the sign of slavery. तो सब मतलब अंडर, योग मतलब दास्ता का चिन्ह। तो अगर किसी के अंडर में कोई काम, अ, काम करेगा, किसी सत्ता के अंडर में रहेगा, तो दास्ता स्वीकार करना होगा इसका मतलब, यानी किसी की दास्ता स्वीकार कर लेना, सब्जुगेट। इसको ट्रिक से लर्न कर सकते हैं, सब ऐसे करिए, सब्जी, सब्जुगेट, सब जुगाड़, सब जुगाड़, सब जुगेट को सब जुगाड़ सेलेक्ट कर लीजिए। हालाँकि इतना परफेक्ट नहीं बैठ रहा है, फिर भी इसको आप लर्न कर सकते हैं। सब जुगाड़, सब जुगाड़ से, यानी जो सब जुगेट होते हैं सब कुछ जुगाड़ से हासिल कर लेते हैं, वो मेहनत नहीं करते हैं। जो सत्ताधारी लोग होते हैं वो अपने स, आ, सत्ता के आ, ताकत पर या या मान मान चलिए पावर से, अपने पावर के बलबूते वो सब कुछ जुगाड़ से हासिल कर लेते हैं, वो मेहनत नहीं करते हैं। सब जुगेट लोग सब जुगाड़ से काम करते हैं। अगला देखते हैं, to transform into a purer और आइडियलिस्ट फॉर्म, यानी किसी चीज़ का स्तर नीचा सॉरी ऊँचा करना, किसी चीज़ का स्तर ऊँचा कर देना, that is sublimate, यानी लेवल बढ़ा देना किसी चीज़ का, सब्लिमेट। सब्लिमेट ये आपका लैटिन वर्ड सब सब्लिमर से आया है, ये लैटिन वर्ड सब्लिमर, सब्लिमर, सब्लिमेर, सब्लिमेर से आया, जिसका मतलब होता है टू लिफ्ट अप, यानी ऊँचा उठाना, किसी चीज़ का लेवल ऊपर कर देना, किसी चीज़ का स्तर ऊँचा उठाना। तो सब्लिमेर से आया है आपका सब्लिमेट, इसका मतलब होता है किसी चीज़ का स्तर ऊँचा करना। या ऐसे लर्न कर सकते हैं ट्रिक से भी, सब्लिमेट को सब लिमिट, सब प्लस लिमिट, हाँ, यानी कि सारे लिमिट को तोड़कर उसका स्तर ऊँचा कर देना, यानी सारे लिमिट को तोड़कर लेवल बढ़ा देना, इतना लेवल बढ़ा देना कि सारे लिमिट तोड़ दो, इस तरह रिलेट कर सकते हैं आप। नेक्स्ट है an order requiring a person to attend a court, यानी न्यायालय द्वारा किसी को उपस्थित होने का आदेश। तो कोर्ट का जो आदेश होता है कि उसे वहाँ न्यायालय में या कोर्ट में हाजिर होना है, तो उस आदेश को या ऑर्डर को, इस कोर्ट ऑर्डर को बोलते हैं सब पोइना। सब पोइना तो सब मतलब होता है अंडर, ये भी दो वर्ड से मिलकर बना है, सब, सब मतलब होता है अंडर और पोइना का मतलब होता है पेनाल्टी, सब प्लस पोइना।
सब का मतलब होगा अंडर, पोएना का मतलब होता है पेनाल्टी, पेनाल्टी लगाना। तो कोर्ट जो है पेनाल्टी के लिए क्या करती है, अपने उसको हाजिर होने के लिए बुलाती है। अंडर यानी कोर्ट के अंडर, कोर्ट के नीचे आपको पेनाल्टी के लिए बुलाया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, to willing to obey other people, यानी दूसरे की आज्ञा को गुलाम की तरह मानने वाला, that is subservient, that is subservient. सब मतलब होता है नीचे, और, और ये लैटिन वर्ड आपका है सबसिस्ट, ये आपका लैटिन वर्ड सर्विस आया है। सब का मतलब होता है नीचे, दो वर्ड से बना है सब, सब मतलब होगा अंडर या नीचे, सब और प्लस सर्विर, सर्वायर, एक मिनट, सब प्लस सर्वायर। तो सब का मतलब होता है नीचे या अंडर, और सर्वायर का मतलब होता है सर्व यानी सेवा करना। सब मतलब अंडर और सर्वायर का मतलब होता है सर्व यानी सेवा करना, यानी किसी के नीचे रहकर, किसी के अंडर में रहकर उसकी सेवा करना, यानी किसी की, किसी का गुलाम बनकर रहना। स-, इसको ऐसे लर्न कर सकते हैं, सब सर्वेंट, सब, सब लोग सर्वेंट है, तो सब सर्वेंट, तो जितने भी सर्वेंट लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपने मालिक के गुलाम होते हैं। तो जितने भी सर्वेंट हैं सभी सर्वेंट अपने मालिक के गुलाम होते हैं, उसके अंडर में रहकर उसके अपने मालिक की आज्ञा, आज्ञा का पालन करते हैं। नेक्स्ट है income just sufficient to live on, यानी गुजर बसर करने के लिए मुश्किल से पर्याप्त धन, मुश्किल से इतना कमाना कि खाली पेट भर जाए बस, गुजर बसर मुश्किल से हो पाना, फ्यूचर के लिए कुछ ना बचे, that is subsistence. Subsistence, तो सबसिस्टेंस ये आपका लैटिन वर्ड सब्सटी सबसिस्टर से आया है, सबसिस्टर।
सबसिस्टर जिसका मतलब होता है स्टैंड स्टिल और फर्म, इसका मतलब होता है फर्म, यानी कि स्थिर रहना। फर्म मतलब, फर्म मतलब स्थिर रहना। सबसिस्टर मतलब होता है फर्म, स्थिर मतलब एकदम स्थिर रहना, मतलब एकदम स्थिर कमाई, इनकम होना। किसी पर्सन का मान लीजिए इनकम इतनी कि एकदम फिक्स है, उससे ज़्यादा वो नहीं कमा सकता है, तो इतना ही कमा पाता है कि मुश्किल से उसका गुजर बसर हो पाता है। ओके दोस्तों, आज का one word substitution यहीं तक रहा। तो कैसा लगा आपको कमेंट के माध्यम से आप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Okay, thank you for watching, good bye.